Business mathematics lecture number seven, matrix and Cramer's rule. इस वीडियो को देखने के बाद आप बता सकेंगे कि बिजनेस में मैट्रिक्स का क्या यूज़ है, मैट्राइसिस यानी मैट्रिक्स की जमा, मैट्राइसिस को ऐड या सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, मल्टीप्लिकेशन ऑफ स्केलर क्वांटिटी, दो मैट्राइसिस को आपस में किस तरह से मल्टीप्लाई करेंगे, मैट्रिक्स का इन्वर्स कैसे निकालेंगे, अगर लीनियर इक्वेशंस दी गई हों तो उनको मैट्रिक्स में किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, इसी तरह लीनियर इक्वेशंस को मैट्राइसिस की मदद से सॉल्व किस तरह से करेंगे। और फिर मैं आपको बताऊंगा कि मैट्रिक्स मूवी का नाम मैट्रिक्स क्यों रखा गया। फ़र्ज़ करें ये किसी कंपनी की मंथली सेल है और वो कंपनी तीन प्रोडक्ट्स बनाती है, G one, G two, G three, और वो अपने दो कस्टमर्स को ये प्रोडक्ट सेल करती है, सी वन और सी टू को। अगर आपको ये सेल मैट्रिक्स में शो करनी हो तो आप सिंपली इस तरह से शो कर देंगे seven three four seven three four one five six one five six, और इस मैट्रिक्स को किसी भी कैपिटल लेटर से शो कर देंगे, जैसे हमने यहाँ पर इसे ए से शो किया है। इस सवाल में आपको x और y फाइंड करने के लिए कहा गया है। याद रहे अगर दो मैट्राइसेस बराबर दिए गए हों तो सेम पोजीशन वाले नंबर आपस में बराबर होंगे। जैसे x प्लस वाई यहाँ पर बराबर है सिक्स के और x बराबर है ज़ीरो के। Solution x equal to zero, x plus y equal to six. हम x की वैल्यू ज़ीरो यहाँ इस इक्वेशन में पुट करते हैं तो zero plus y equal to six यानी y इक्वल टू सिक्स। तो हमारा आंसर आया x equal to zero and y is equal to six. यहाँ दो मैट्राइसेस को आपस में प्लस करना है, a और b को। A प्लस बी, a का मैट्रिक्स आया और b का यहाँ आया। प्लस जब हम दो मैट्राइसेस को करते हैं तो आपस में सेम पोजीशन वाले नंबर्स को जमा कर लेते हैं। जैसे यहाँ टू प्लस ज़ीरो होगा, थ्री प्लस वन होगा, one plus two, four plus three, और जब आप इन्हें आपस में जमा कर लेंगे तो इस तरह से आंसर आ जाएगा two plus zero two, three plus one four, two plus one three, four plus three seven. Next question में आपको a माइनस बी करना है। A माइनस बी, ए की जगह ए का मैट्रिक्स आया, बी की जगह बी का, माइनस में भी सेम पोजीशन वाले नंबर्स को आपस में माइनस करेंगे तो two minus zero Three minus one, one minus two, four minus three, और जब आप इनको सॉल्व करेंगे तो इस तरह से ये आंसर आ जाएगा। इसके बाद आपको ए प्लस सी करना है। ए का मैट्रिक्स आया और सी का आया और इसका आंसर आया कि orders of matrices is not same, यानी हमने देखा था कि जब हम प्लस कर रहे थे तो सेम पोजीशन वाले नंबर्स को आपस में जमा किया था, तो यहाँ पोजीशन सेम नहीं है या ऑर्डर इनके सेम नहीं है। यहाँ दो कॉलम्स और दो रो हैं, लेकिन यहाँ दो कॉलम्स तो हैं लेकिन रोज थ्री हैं, तो इसलिए आपका आंसर होगा order of matrices is not same, hence A plus C is not possible. Scalar multiplication का मतलब होता है किसी नंबर को मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करना। यहाँ अगर हम इन नंबर्स को सेल्स कंसिडर कर लेते हैं एक महीने की, और हमें कहा जाए कि बारह महीनों की कितनी सेल होगी, तो आप फॉर वन ईयर सेल निकालने के लिए बी से रिप्रेजेंट करेंगे और ए को मल्टीप्लाई करवा देंगे ट्वेल्व से। तो एक साल की सेल ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय ए का मैट्रिक्स है टू थ्री वन फोर, यहाँ लिखा ट्वेल्व को हर एक से आपने मल्टीप्लाई करवाया तो ये आपके पास आंसर आ गया। जब आप दो मैट्राइसेस को आपस में मल्टीप्लाई करवाते हैं तो ये तरीक़ेकार होता है ए इंटू बी, ये दोनों मैट्राइसेस आप इस तरह से मल्टीप्लाई में लिख लेंगे। उसके बाद इन्हें आप एल शेप में मल्टीप्लाई करवाएंगे। किस तरह से, टू को और थ्री को ज़ीरो टू से, उसके बाद अगेन टू थ्री को माइनस वन थ्री से, इसके बाद वन फोर को इन दोनों से, जैसे आपने टू और थ्री को करवाया। तो आइए इसको मल्टीप्लाई करते हैं। टू को ज़ीरो से करवाया प्लस थ्री को टू से, अगेन टू को माइनस वन से, उसके बाद थ्री को थ्री से, इसी तरह से वन को ज़ीरो से, फोर को टू से, उसके बाद वन को माइनस वन से, फोर को थ्री से। पहले आप मल्टीप्लाई करवा लें, टू ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू वन ज़ा टू, माइनस के साइन आएगी क्योंकि यहाँ पर प्लस में है, यहाँ पर माइनस में, प्लस माइनस माइनस टू आए यहाँ पर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, फोर टू ज़ा एट, वन वन ज़ा one, plus minus minus, four three ज़ा ट्वेल्व। जब आप इन्हें आपस में प्लस कर लेंगे तो आपके पास ये आंसर आ जाएगा। इसके बाद हम मल्टीप्लाई करते हैं इन दोनों मैट्राइसेस को। यहाँ पर दो रोज़ और दो कॉलम्स हैं और यहाँ दो रोज़ तो हैं लेकिन कॉलम्स तीन हैं। तो इसे मल्टीप्लाई करने के लिए आप इन दोनों को बारी बारी इन तीनों से मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब इस रो को इन तीनों कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे। तो टू ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, थ्री को टू से करवाया, उसके बाद टू को माइनस वन से करवाया, थ्री को थ्री से करवाया, फिर अगेन टू को वन से करवाया और थ्री को वन से। इसी तरह से इस वाली रो को इन तीनों कॉलम से मल्टीप्लाई करवा दिया और बीच में प्लस लगा दिया हर एक के। जब आप इनको सॉल्व करेंगे तो इस तरह से आ जाएगा। फिर आप जब इनको प्लस कर लेंगे तो ये आपका आंसर आ जाएगा। इसके बाद मल्टीप्लिकेशन है इन दोनों की। यहाँ रोज तीन है और कॉलम दो हैं। तो जब आपको ये मल्टीप्लाई करने के लिए दिया जाएगा तो आप इस तरह से लिखेंगे। और आपको मालूम है कि जब आप आपस में मैट्राइसेस को मल्टीप्लाई करवाते हैं तो इस रो को कॉलम्स इस तरह से कॉलम से मल्टीप्लाई करवाते हैं, लेकिन यहाँ मसला ये है कि यहाँ दो डिजिट्स हैं आपके पास और यहाँ तीन। इसका मतलब ये है कि ये आपस में मल्टीप्लाई नहीं हो सकते। तो आपका आंसर होगा matrices can not be multiplied. अब आपको इनवर्स मैट्रिक्स मालूम करना है। आपके पास यहाँ पर मैट्रिक्स दिया गया है, इसको हम ए के बराबर कंसीडर कर लेते हैं और इनवर्स का मतलब होता है उलट, तो ए को हम डिवाइड में लिख लेंगे। उसके बाद आपको मालूम है कि अगर हम ए को ऊपर लाते हैं तो इसकी पावर माइनस में कर देते हैं, अगर माइनस में होती तो प्लस में हो जाती। तो बेसिकली हमें ए इनवर्स मालूम करना है। ए इनवर्स मालूम करने के लिए सबसे पहले आप मोड ऑफ ए मालूम करेंगे। मोड ऑफ ए निकालने के लिए क्रॉस में मल्टीप्लाई करवाते हैं और दोनों का डिफरेंस लेते हैं। जैसे थ्री को टू से करवाया, वन को फाइव से करवाया और डिफरेंस निकालने के लिए माइनस लगा दिया। थ्री टू ज़ा सिक्स, वन फाइव ज़ा फाइव, माइनस करेंगे सिक्स में से फाइव को तो आया वन। इसके बाद आप एडजॉइंट ऑफ ए निकालेंगे। एडजॉइंट ऑफ ए में सिंपली आप इन दोनों की प्लेसेस को चेंज कर लेते हैं और इन दोनों की साइंस को। थ्री टू है तो थ्री टू इस तरह से आ गया, यानी पहले थ्री था तो बाद में आया थ्री, टू बाद में था तो पहले आया। इसके बाद इन दोनों को आप साइन चेंज करके लिख देंगे। तो यहाँ पर प्लस में थे, यहाँ पर आए माइनस में। इसके बाद ए इनवर्स का फार्मूला होता है one divided by mod of A. Mod of A जो कि अभी हमने वन निकाला है, मल्टीप्लाई करते हैं इस फैक्टर को एडजॉइंट ऑफ ए से। एडजॉइंट ऑफ ए आपके पास यहाँ पर हमने अभी मालूम किया था, तो फार्मूले में इन दोनों वैल्यूज़ को पुट करते हैं। One divided by mod of A की वैल्यू है वन और एडजॉइंट ऑफ ए की वैल्यू आई यहाँ से। जब आप हर एक को वन से मल्टीप्लाई और वन से ही डिवाइड करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा सेम। इसके बाद आपको मालूम करने के लिए कहा गया है कि ए और बी अगर आपस में मल्टीप्लाई हों तो ये बताएं कि ये दोनों आपस में इन्वर्स हैं या नहीं, यानी बी बराबर है ए इन्वर्स के। तो आप इन दोनों को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आइडेंटिटी मैट्रिक्स आना चाहिए। आइडेंटिटी मैट्रिक्स इस तरह से होता है कि क्रॉस में आपका वन होता है और इस तरह से ज़ीरो। अगर आप ए को बी से मल्टीप्लाई करें और आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ जाए तो इसका मतलब होता है कि ए इनवर्स है बी का। तो ए को बी से मल्टीप्लाई करते हैं, ए और बी के आपने मैट्राइसेस लिखे। मल्टीप्लिकेशन के लिए आप कॉलम को हर एक रो से मल्टीप्लाई करते हैं बारी बारी और प्लस लगा देते हैं इस तरह से। इसके बाद जब आप इनको सॉल्व करेंगे तो ये आया, जब आप प्लस माइनस करेंगे तो आपके पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि आपका ए इनवर्स है बी के। लीनियर इक्वेशन को मैट्राइसिस में रिप्रेजेंट करने के लिए इनका जर्नल फॉर्म में होना ज़रूरी है, यानी वेरिएबल वाली वैल्यूज़ एक तरफ और कांस्टेंट दूसरी तरफ। जब आप लीनियर इक्वेशंस को मैट्राइसिस में रिप्रेजेंट करते हैं तो तीन मैट्राइसिस बनाते हैं। पहला वेरिएबल के साथ जो वैल्यूज़ होती हैं, दूसरा जो वेरिएबल्स हैं, तीसरा जो वेरिएबल के अलावा वैल्यूज़ हैं। वेरिएबल के साथ यहाँ टू है और यहाँ वन, तो टू और वन आया, फाइव और थ्री इस तरह से आया। प्लस में है तो साइन लाने की ज़रूरत नहीं है, अगर यहाँ माइनस में होते तो आप यहाँ पर minus five, minus three, minus two, minus one लिखते। इसके बाद दो वेरिएबल्स हैं एक्स और वाई, तो आपने इस तरह से एक्स और वाई लिखा।
और इसे स्मॉल लेटर से रिप्रेजेंट किया। जब आपके पास सिंगल कॉलम या सिंगल रो मैट्राइसिस होते हैं तो आप उन्हें स्मॉल लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं। इसके बाद आपके पास 12 और 7 है, इसे भी आपने स्मॉल लेटर से रिप्रेजेंट किया। अब हम इन लीनियर इक्वेशंस को मैट्राइसिस की मदद से सॉल्व करेंगे, जिसका फार्मूला है x equal to A inverse into B। यहाँ पर अगर हम इन्हें मैट्राइसिस में रिप्रेजेंट करें तो आपके पास a बराबर आएगा इसके, x आएगा इसके और b आएगा 12 और 7 के बराबर। तो जब आप a इनवर्स यानी इसका आप इनवर्स निकालेंगे और b से जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास ये वैल्यूज़ मालूम हो जाएंगी। तो सबसे पहले a इनवर्स निकालने के लिए आप मोड ऑफ a निकालते हैं, जो कि इस तरह से निकालेंगे जैसे आपने पहले निकाल चुके हैं। इसके बाद आप एडजॉइंट ऑफ ए निकालेंगे और मोड ऑफ ए को एडजॉइंट ऑफ ए से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास इस तरह से आ जाएगा। अब आप मल्टीप्लाई करवाएंगे इसको बी से, तो बी से मल्टीप्लाई करवाने के लिए आप इस तरह से लिखेंगे और थ्री को ट्वेल्व से, माइनस फाइव को सेवन से, उसके बाद माइनस वन को ट्वेल्व से और टू को सेवन से इस तरह से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो आपके पास आएगा वन बाय टू। और जब आप वन बाय टू को मल्टीप्लाई करवाएंगे वन से और डिवाइड करवाएंगे वन से तो आपके पास सेम आंसर आएगा। और आपको मालूम है जब दो मैट्राइसिस आपस में बराबर हों तो सेम पोजीशन वाले नंबर्स आपस में बराबर होते हैं। तो यहाँ x बराबर होगा वन के और y टू के, तो आपके पास ये आंसर आ गया। इसके बाद देखते हैं Cramer's Rule. Cramer's Rule की मदद से सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप इनको जर्नल फॉर्म में लिखेंगे। जर्नल फॉर्म में किस तरह से लिखते हैं, एक तरफ वेरिएबल होते हैं और दूसरी तरफ कांस्टेंट। तो ये प्लस हो रहा है सिक्स, वहाँ पर जाके माइनस हो जाएगा। यहाँ पर प्लस हो रहा है फिफ्टीन, यहाँ पर जाके माइनस हो जाएगा। अब आप सबसे पहले निकालेंगे डी, वेरिएबल वाली वैल्यूज़ का डिटर्मिनेंट निकालेंगे यानी मोड निकालेंगे। तो फोर माइनस थ्री थ्री फाइव इस तरह से आया, इसका मोड निकाला तो आया ट्वेंटी नाइन। अब डी एक्स निकालेंगे। डी एक्स निकालने के लिए एक्स वाली वैल्यूज़ की जगह माइनस सिक्स माइनस फिफ्टीन लिखेंगे तो यहाँ आया minus six minus fifteen x की जगह पे और माइनस थ्री फाइव इसी तरह से आया। इसका मोड निकाला तो आया माइनस सेवेंटी फाइव। इसके बाद डी वाई निकालेंगे। डी वाई निकालने के लिए वाई की जगह माइनस सिक्स माइनस फिफ्टीन आएगा, तो डी वाई आया फोर थ्री और वाई की जगह माइनस सिक्स माइनस फिफ्टीन। इसका मोड निकाला तो आया माइनस फोर्टी टू। अब निकालेंगे x। x निकालने के लिए फार्मूला होता है d x divided by d। D x है माइनस सेवेंटी फाइव और डी है ट्वेंटी नाइन, तो minus seventy five divided by twenty nine. अब निकालेंगे y, तो y का फार्मूला आता है d y divided by d। D y है माइनस फोर्टी टू और d है ट्वेंटी नाइन। तो आप इस तरह से इनकी वैल्यूज़ लिख देंगे और ये हो गया आपका आंसर। मूवी का नाम मैट्रिक्स इसलिए रखा गया क्योंकि इस मूवी में कंप्यूटर की एक फ़र्ज़ी दुनिया दिखाई गई है। कंप्यूटर जब कोई ग्राफिक्स इमेज पे काम करता है तो बुनियादी तौर पर वो मैट्रिक्स की ही मदद से कैलकुलेशंस कर रहा होता है। तो मूवी में जो कंप्यूटर की दुनिया दिखाई गई है उसे कंप्यूटर सिमुलेटेड वर्चुअल वर्ल्ड कहा जाता है। तो यहाँ ये टॉपिक हुआ ख़त्म। नेक्स्ट वीडियो में बाइनरी सिस्टम समझेंगे।